हेलो फ्रेंड्स, मैं आरती यादव आपका स्वागत करती हूं अपने YouTube channel mommy baby care में। आज की video में हम बात करेंगे कि बच्चे के बालों का ध्यान कैसे रखें। अगर दोस्तों आपके बच्चे के बाल भी रफ बेजान बाल हो गए हैं तो आपको किस बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो इस video में कुछ टिप्स बताने जा रही हूँ जिससे आपके बच्चे के रूखे बेजान बालों से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों आपके बच्चे के बालों की मालिश रोज़ नारियल तेल से रोज़ाना करनी है। इससे आपके बेबी के रक्त संचार में सुधार आता है, बाल भी बढ़ते हैं। बच्चे के बालों की देखभाल और अच्छे से करनी है ताकि उसके बड़े होने पर लंबे सुंदर बाल दिखाई। आप गर्मी में बच्चे के बालों की मालिश नारियल तेल से कर सकती हैं क्योंकि इसकी तासीर थोड़ी ठंडी होती है, क्योंकि नारियल तेल में विटामिन ई अधिक मात्रा में पाया जाता है, जिससे आपके बच्चे के बाल बहुत ही सुंदर और चमकदार दिखाई देते हैं। दोस्तों अब सर्दियां का मौसम शुरू हो गया है, तो ऐसे में बच्चे की स्किन के साथ-साथ उसके बालों की भी एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। सर्दियों में ठंडी ठंडी हवा चलती है तो जिससे बच्चे के बाल रूखे और बेजान हो जाते हैं। बादाम तेल से मालिश करने से बादाम तेल में विटामिन ए, बी टू और बी सिक्स होता है और इससे hair growth भी अच्छी होती है। इस तेल की मालिश करने से बच्चे के शरीर को आराम मिलता है और बाल भी स्वस्थ होते हैं और मुलायम दिखाई देते हैं। रात को सोने से पहले बादाम तेल से बच्चे की सिर की मालिश करें। बच्चे के हाथों, पैरों और बालों को भी काफ़ी आराम मिलता है। आप बच्चे के लिए बहुत ही माइल्ड शैम्पू का यूज़ करें जिसमें केमिकल नहीं होता है, आप वो यूज़ कर सकते हो। उसके बालों को अच्छी तरह से धो दें। अगर बालों में तेल बना रहा तो बाल चिपचिपे बने रहेंगे और इससे बच्चे की बालों की क्वालिटी ख़राब हो सकती है। आप अपने बच्चे के बालों पर तेल लगाएं और धीरे-धीरे लगभग एक मिनट तक अच्छे से मालिश करें और हल्के-हल्के हाथों से करें। इससे आपके बच्चे के बालों का विकास अच्छे से होगा। आप, आप बच्चे की सिर की मालिश सोने से पहले उसके सिर पर तेल लगाने और मालिश करने से उसे काफ़ी आराम मिलेगा और उसे अच्छी नींद भी आएगी। दोस्तों आपको बच्चों को शैम्पू रोज़ नहीं करना है, एक दिन छोड़कर आपको अपने बच्चे की शैम्पू करना है। इससे आपके बच्चे के बाल ड्राई होने से बचेंगे और रूसी जैसी समस्या नहीं होगी। I hope आपको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और अपने बच्चों का भी।